आल्दा रसुल मक्का ग visiting तो पिर दादा के पास रहे चाचा के पास में औग दर मिली जो को मिली जो सबसे ज़्यादा गरीब थे चचा उनको आपको जिम्मेदारी दी गए तो गुर्बत थे अब यह बहुत गरीब थे तो उनका गुजर मुज़र मुश्किल से होता था तो अल्ला के रसुल समय कुछ चचा की मदद करने के लिए उट चलाया करते हैं ताकि कुछ ज उनकी बेहन थी जिसके आप उट चराते थे तो उट के उट चराते थे तो अब यह होता था कि जब शान को पहुंचते थे तो उट उनके घर पर ले जाके बांद देते और जो उजरत जो दिन पर उनका में इंताना आता हो ले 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 लिया करते थे तो इसी तरह एक उनके कुछ अल्हा कर दूним, उनके कुछ अलारा से जो साथी थे , उनके साथ में करे है। जा के उट चरणाएने के लिए उन. उं-स अल्या के गजरत करें। ये बागे हम ने लूद, वमने लूद करें। कि उनकी भी दे दो तो हदर्ट खळ्जिया ने कहा कि वो कहा है? वो क्यों नहीं आते हैं? उनसकी बेहन से पूछा है वो नहीं जानती थे कि पोणे हो उनने कि वो क्यों नहीं आता है? अजुझरत लेने के लिए आप ये दूसरा ज़ना मांग रहे हैं? तो फिर उनकी बेहन ने कहा है कि वो नहीं आता है, वो आते नहीं है, वो शर्मिले, वो औरतों से तभी बात करते हैं, अभी कुछ तारीख बयान कि उनकी बहुत इमानदार है, वाकिरदार आदमी है, अखलाग पसंद आदमी है, पाकीजा है, अब यह जो बात है हजरते खद यह बात है, उनकी सिफात उनको पर इह बात उनको मालूम बढ़ी, तो हदरत खदीजा अरब के अंदर बहुत मालदा ओरत में थी, यही सबसे मालदा ओरत थी, विसे ताम तरपर कहें कि उर्टों के पास माल नहीं होता था वापट, उर्टों के वाँ पर जादा होगूव दिये नहीं जाते तो विर्या सत्मन को कुछ मिलता नहीं था तो उनके पास लेगे इनके पास में था बल्कि तो वह पे तो इत्ती जहालत फेली हुई थी कि अगर अरब के अंदर उस वक्त अल्यक वेसले सलम नहीं आये तो उससे पेले कि अगर किसी का बाप मर जाता और अगर बच्चे जवान होते तो वो क्या करते है कि उसकी माँ को छोड़ते हैं लेकिन जैसे उसकी सोतेली माँ है उसके बाप के अगर दो-तीन बीवी आए तो सोतेली माँ है तो उससे भी निकाह कर ले थे ताकि वो जायदा दूदर जाए ना उसके बच्चे वो उदर कुछ तक्सीम ना हो जाए कुछ दिना तो पड़ेगा तो वो ना जाए तो इसलिए उसलिए उसलिए निकाह कर ले पर जहालत यहां तक की और विरासत जो है सारी वो मर्द खा जाते थे वहाँ तो फिर इसलिए मिलता नहीं था उड़ता को लेकिन एहरत ख़दीजा के साथ में यह होगा कि इनके दो शोवर हुआ है पहले शोवर के पास माल नहीं था जो बुजर गए लेकिन इसके बाद में पहले वाले सो उलाद थी बच्चे थे, अदुसरे से नहीं थे, दूसरे का नाम उनका था, अथिक, अथिक नाम था उनका और वहुत मालदार शक्षाथे। उनके पाद इन से कोई उलाद नहीं थी ना उनका रिस्तिदार था। तो जब उनका इंतिका लुपा तो सारे के सारा जाइदा तो पूरी अधरत खदीजा के पास में अधरी तो अधरत खदीजा ने फिर ये किया कि उनका हिस्सा मिला उनको तो उन्होंने फिर इस माल को बिजनस में लगाया उससे बिजनस को इससे बढ़ाया तो इस तरह से उनक तो फिर इनको कुछ भी नहीं मिलता, सब उलाद को चला जाता, इमा पर ट्रेडिशन यही था, बना हुआ था, और यह तो खेर आज भी बना हुआ है, उस वक्त क्या था, आज भी मुसल्मानों के अदर बना हुआ है, लोग बेनों के शादी करते थे, बेनों का हिस्सा देते ह मुझे तो बहुत मुश्किल है, किसी नहीं दिया हुँ, मिशाल के लिए भी पेश नहीं कर पसकते हैं, कुरान के आयाते हैं, यह पिसे को बना है, जिसों के बारे में हम जो बता हैं किसी को गेर मुसलिम को, कि दोखो यहां तो बेनों का हिस्सा है, देना पड़ता है, और किसी को दिया हमारे में मिशाल पेश करने के लिए भी नहीं है, क्योंकि हम भी नहीं देते हैं, जहालत तो अभी तक गई भी नहीं है, नहीं देते हैं, वो उसके अंतर भाने बनाते हम इनको शादिय कर ली, इनकी शादिय करा दी, देज दे दिया, अच्छी विरूम धाम स शादी करी बड़ी, ये रिसूर्ट किया था, ये फला ये किया था, तो इसमें कर्चा कर दिया, अब हो गया ही हो गया इनका हिस्सा, अगर यहां एक में आपको बात बता हूं, अगर बेनों से कि और तो का मिज़ाज अलग होता, और आप करके देखें, तो उनसे कि अपको ये चाता ना, कि आरा हमारी बेनों की वज़े से मजबूर हो जाता कि अनकी शादी में सब बिदत्य करनी पड़ेगी, कि हल्दी, मेंदी, फलाण, ये सब चीशे करनी पड़ती है, तो ये काम करके देखें कि आप, उनके एक तो हिस्सा दे हिवान दारी से, कि पूछा जाना ये तो दे नहीं है, अल्ला पूछेगा, अपने पिर किसी का हाथ मारा तो दिया, आप ये उनसे कि देखें कि अगर तूने ये काम नहीं किया, ये हल्दी, मेंदी, पीटी, सब छोड़ दे, जोड़े, सोड़े, और सब भोड़ दे, हम तेरे को जाइदात में से हिस्सा दे देंगे, इस चर्त पे, अगर ये से, पुरन मान जाए, होड़तों का विजाज होता है, वो मान जाएगे, बोले और फिरासत वाली हो रहती, फिरासत किसको कहते है, दूर अन्देशी, आगी की सोचे है वाली, तो ये फिरासत वाली भातुन थी, और इन्हें जो पेशा था, इनके पास में से बिजनेस में लगाया, मक्का के अंदर मेले लगा कटते है थि, लोग आते थे, वहां से माल ख पेज करा जाते थे और उनका माल का पेशा और मनाफ़ा उनको मिल जाता था इस तरह से बिजनिस के लागा लेकिन जब उन्होंने अल्ला की रिसुल सलम के बारे में सुना जब उनकी बहिंद के आपका कि यह जो है सक्स उमूर चराता है और यह इमानदार है कुछ उन्होंने तो उनको यह जहन में आए क्योंसे वक्तम हुए क्यां का काफिय wallet तो उनको किया इनको बेज़ देती हूँ इसके बारे में सूना मैंने इनको बेज़ देती हुए बचरारत्र ज़ जाने वाले आदा कमिशन, जितने माल बेच गाएंगे उसका आदा पेसा, मैं उनको दूंगी, तो उनके ख़वर पहुचा है, एला के रसुल ने के पास, तो आदा के जवाब देता हूँ, और उद गए, और चाचा से पूछा हूँ, अब वो तालिप से, इस तरह से एक वोरत है, ख़दीजा, और बिजिनेस करती है, और मैं बो कहती है, कि मेरा माल लेकर बेच का, और फिप्टी पर्चनेर कमिशन देऊगी, तो आदा के रसुल ने की चचा जानते थे, क्योंकि मशूर थी, उसके अंदर और अच्छी और अथी तरह जानते, तो उन्हें फोरन हाखे दिया के जाओ, लेकिन बात ये भी देखने की है, हाला कि ये जवान थे है, लागर रसुल ने की उस वक्तों उनकी उमर होगी 20-20 साल की, जब आपने उन्हें शादी की तब आपकी उमर 25 साल थी, तो उससे 2-4-5 साल पेले का वाक्या होगा, लेकिन ये बात ये भी देखने की है, कि आप उसके बात भी चचा के बात जा रहे हैं, जबकि आप जवान थे और आपको किसी से पूछने की ज़रूत नहीं है, लेकिन फिर भी पूछ और ये पिर्दार ये मशवरा लेने जारे अपने चेशा से कि काम करोगे नहीं करो मैं, शान्यमुत वरुमिर की अब क्यायर Pretो में देखने की है, कि छी निग जाती तो देखने की है, उनका एक गुलाम था जिसका नाम था मेसरा उसको भी ने उन्हें साथ में कर दिया कि जाओ देखो इनको पहली बार भेज रहे हैं और कमिशन भी अच्छा दिया है 50% का 50% का तो देखना ध्यान भी रखना नजर रखना इनके उपड़ा है कि महलब पहली बार भेज रहे हैं वो थारीब तो सुनी थी लेकिन फिर उखे रही है कि नजर रखना अब इसे तो यह है कि अल्ला के रखने के नजर रखने के लिए बेज़े जा रहा है लेकिन बरहाल उन्हें बेशरा जो उनका गुलाम था उनको बेजा अजब वो आपीस आये तिजारत करके वहां पर से अब वो जो गुलाम जिसको बेजा था वो खुद अल्ला के रखने को गुलाम हो गया उनके अखलाप और किरदार और इमानदारी और की सक्सित को देखकर और वो फेन हो गया जिसको हम आज कहते हैं तो अल्ला के रखने को फेन हो गया और उसने आके जो तारीफ की थी थी अधिरते खदीजा के सामने, उनके गुलाम ने, ने इसराने, इतनी तारिफ की और इतना मुनाफ़ा हुआ, अधिरते खदीजा को उन से, 50% देने के बाद भी इतना मुनाफ़ा हुआ, कि उनको मालूम पढ़ गया कि पेरे जिन लोगों को बेचती सब बैमानी कर रहे हैं, क् इसने इतना फाइदा ला कर दिया है, और ये खदीजा रजना कर दिया है, ये ते कर चुकी थी, कि अब वो निकाह नहीं करें, उसकी वज़े भी बहुत सारी थी, लेकिन ये है कि अल्ला कि रसुल्ला सलम को जब उनने देखा, तो उनको वो पाप्स खायल आगया, कि ये सक सब्सक्राइब निकाह कर सकती, इन से निकाह किया जा सकता, लेकिन पहले थी, अब नहीं करूंगी, और उनको डर भी था, इसकी वज़े ये कि थी, कि आम तोर पर अरब के अंदर ओरतों के पास माल नहीं होता, जायदाद नहीं होती, तो उनको ये भी डरता, अगर मैं किस नहीं चलती थी, औरतों का कुछी नहीं था, तो ये भी डर था, इसके वज़े से उन्होंने निकाह नहीं किया, और अलाकि उनके पास में कई अमीर लोगों की रिष्टे आए, मशूर थी और अच्छी बिजनस, उनका बिजनस भी अच्छा था तो, लेकिन यहीं कि अल्ला इसकी पास में चेचा के पास में न कहा था, तो लाकि रखी रेक्लिन ृ Toynay और जाकर उन से कहा कि आए, उनका की पिखाब देंजा, तो गुर्णा को बचपन ःता यहीं तो यहीं मुझसे कोण करेगा निकाह. तो फिर नफीसा जो गई थी उन्होंने परमाया कि ये खदीजा ने बेजा मुझे बेजा है और वो के रहे हैं तो वो करेंगी तो उनसे नहीं का अगर तुम करना चाओ तो उन्होंने खुआई जाहिए तो मैं इसलिए आपके पास में आई अब ये कि वे इल्ला के रेस्व पेर जो है उनकी चचा के बास फिर गए मश्वर करना कि मेरे पास इस तरह निका का पेगाम आया तो ये बेखिया अब किर्दार यहां पर भी है यहाला बात बड़ें हैं, घर के अंदर तो पूचा जा रहा हो चाहे वो जवान है, खुद तितनारत करके आ हैं ये कि वो खुद बिजनस करके आ रहे हैं, खुद का सब क्सक्राइआ हैं लिएक भी पूच रहे हैं, निका के लिए भी फूचा उन्होंने वो तो कभी मशूर थी उनके सब अखलाग किरदान मशूर था तो उन्होंने फोरण निका के लिए हांके दिया यह उनसे निका करने और वज़े भी नहीं थी कोई इंकार करने की उनसे मना किया जाए फिर यह निका हदरत खदीजा के घर के अंदर ही हुआ और इनके चचाबू तालीब इने खुदबा उन्होंने पड़ा और अल्लाग रसुले सलम के पास में बचपन से अब तक सबसे ज़्यादा पेसे उनके पास में थे क्यों तिजारत करके आए तो 50% के कमिशन हुआ था और जितना माल ले गए थे सब भी गया था और इसी बिना पर अधरत खदीजा ने का था कि इमानदार सबसे उनके शादी कर सकती है तो उनके पास में माल था तब अल्ला के रसुल ने वीस उटे निया उनको मेरे में देखी उसके बाद इतना बड़ा मेर आपनी किसी को नहीं दिया